नमस्कार मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं Electrical Safety Officer के ड्यूटीज़ के ऊपर। बिजली की आपूर्ति में संलग्न प्रत्येक इंस्टॉलेशंस एक Electrical Safety Officer के नाम की घोषणा करेंगी। वे स्थापना चाहे वो बिजली का उत्पादन कर रही हो या transmission में लगी हो या डिस्ट्रीब्यूशन कर रही हो, प्रत्येक को अपना एक Electrical Safety Officer रखना अनिवार्य होगा। ये अनिवार्यता आई है Central Electricity Authority Regulation के नोटिफिकेशन के अनुसार। इस नोटिफिकेशन को आप description बॉक्स में दिए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम बात करें कि उसके लिए क्या योग्यता होनी चाहिए। इस प्रकार के नामांकन या घोषणा हेतु उपयुक्त व्यक्ति के लिए निर्धारित योग्यता है Electrical Engineering डिग्री धारकों के लिए पाँच वर्ष का अनुभव एवं डिप्लोमा धारकों हेतु दस वर्ष का अनुभव। अब ये किस प्रकार की स्थापना हेतु आवश्यक है? फैक्ट्री एक्ट के तहत रजिस्टर्ड उन स्थापनाओं में जहां कनेक्टेड लोड 250 किलोवाट से ज़्यादा है या माइंस या ऑयल फील्ड जिसमें कनेक्टेड लोड 2000 किलोवाट से ज़्यादा है, वहां इस प्रकार की घोषणा या नियुक्ति Electrical Safety Officer की आवश्यक है। अब हम बात करें कि ये Electrical Safety Officer की जिम्मेदारियां क्या-क्या होंगी। सबसे पहला है कि वह अपने संयंत्र में या अपने कार्य क्षेत्र में जो विभिन्न विद्युत installations हैं उनके संबंधित मानकों के अनुसार परीक्षण करेगा, टेस्टिंग करेगा। फिर विभिन्न विद्युत installations का एक वर्ष से अनधिक अंतराल में निरीक्षण करेगा, यानी एक साल से पहले हो जाना चाहिए, एक साल पार नहीं होना चाहिए। प्रत्येक installations का इंस्पेक्शन करेगा। फिर तीसरा है अपने ये जो कार्य हैं इंस्पेक्शन का और टेस्टिंग का, उसका रिकॉर्ड रखने के लिए उसको चार प्रकार के फॉर्म बताए गए हैं। अपने कार्य का रिकॉर्ड उसको फॉर्म वन या टू या फॉर्म थ्री या फॉर्म फोर में आवश्यकता अनुसार रखेगा, जो इस नोटिफिकेशन के शेड्यूल में ही दिया हुआ है, जिसका कि डाउनलोड लिंक description बॉक्स में दिया गया है। अगला उसका काम होगा कि टेस्ट का रिपोर्ट और अपनी अनुशंसा तैयार करना, कुछ रिकमेंडेशंस तैयार करना कि क्या-क्या सुधार की आवश्यकता है। और पांचवा कार्य होगा कि इस अपने टेस्ट रिपोर्ट्स को और अनुशंसाओं की कॉपी स्थापना प्रमुख को या संयंत्र प्रमुख को प्रेषित करना। फिर अगला कार्य है जो भी अनुशंसाएं उसने दी है उसका अनुपालन हो रहा है या नहीं उसकी जांच करना और उसका रिकॉर्ड रखना। और अगला सबसे इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण कार्य है कि electrical इंस्पेक्टर के मांगे जाने पर ये सारे रिकॉर्ड्स उपलब्ध कराना। तो मित्रों, ये शॉर्ट में है Electrical Safety Officer के कर्तव्य या जिम्मेदारियां। इस प्रकार के इम्पोर्टेंट नॉलेज वाले वीडियोस आपको मिलते रहें, इसलिए अगर आपने इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE कर लीजिए और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर दीजिए। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते जी, जय हिंद।